गाइज आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके का देख पा रहे हो कि हल्का सा सॉफ्ट ब्लू सा टोन है, कुछ इस तरीके का टोन क्रिएट करना हम आपको lightroom ऐप के अंदर सिखाएंगे। ये बहुत ज़्यादा आसान होने वाला है अगर आप आज की इस वीडियो को पूरा देखोगे तो। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। इस वीडियो में हमने आपको स्टेप बाय स्टेप सारी प्रोसेस को समझाया अच्छे तरीके से। सो बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो गाइस देख पा रहे हो कि इस फोटो को हमने गैलरी से सिलेक्ट कर लिया है एंड इस फोटो को अभी हमें ओपन करना होगा lightroom ऐप के अंदर। तो गाइस इस फोटो को जस्ट यहाँ हम सेंड पे क्लिक कर देंगे एंड इस फोटो को अभी हम ऐड टू एल आर कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम जैसे ही ऐड फोटो करेंगे, add to L R, then ये फोटो जो है हमारी lightroom ऐप के अंदर ऐड हो जाएगी। अब आपको ऊपर से इसे स्क्रॉल करना है एंड आपको नीचे जाना है। यहाँ आपको एक lightroom का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जस्ट आपको इंपोर्ट फिनिश्ड का ऐसा नोटिफिकेशन मिलेगा, इस पर आपको टैप करना है एंड आपको ऑल फोटोज़ पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। एंड अब आपको अपनी फ़ोटो को ओपन करना है। लाइक हमें इस फोटो को एडिट करना है, हमने इस फोटो को यहाँ से ओपन कर लिया। अब गाइस इस फोटो के अंदर सबसे पहले ना हमें लाइट की एडजस्टमेंट करनी है। अगर आपको ये सब पता है कि ये कॉन्ट्रास्ट क्या होता है, हाईलाइट्स क्या होता है, शेडोज क्या होता है, अगर आपको लाइट्स एडजस्टमेंट करने का अच्छा नॉलेज है तो आप लाइट को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ये सब चीज़ पता नहीं है तो आप यहाँ से ये ऑटो वाले टूल का यूज़ कर सकते हो, ये आपके लाइट को ऑटोमेटिक ही एडजस्ट कर देगा, ठीक है। तो इस टूल का यूज़ करके हमने लाइट का एडजस्टमेंट कर लिया। थोड़ा सा हमें शेडोज और बढ़ा लेना चाहिए अड़तीस के आसपास, यहाँ बहुत ज़्यादा परफेक्ट लग रहा है। अब गाइस आपको यहाँ से आ जाना होगा कलर वाले टूल के अंदर। कलर वाले टूल के अंदर आने के बाद यहाँ से हम टेम्प की अमाउंट लगभग अठारह के आसपास बढ़ा लेंगे एंड टिंट की वैल्यू थोड़ी सी कम कर लेंगे, ठीक है। टिंट की वैल्यू माइनस सिक्स कर लेंगे। वाइब्रेंस को बढ़ाकर लगभग थर्टी के आसपास कर लेंगे, ट्वेंटी के आसपास कर लेंगे। एंड अब आपको आ जाना होगा मिक्स टूल के अंदर। मिक्स टूल में आने के बाद यहीं पे पूरा गेम चेंज हो जाएगा, मतलब कि पूरा एडिटिंग ना यहीं से आप अच्छे तरीके से सीखोगे। इसलिए आप मिक्स टूल को ना बिल्कुल ही मिस मत करना, बिल्कुल ध्यान से देखना। अब गाइस आपको ये सबसे लास्ट वाले कलर के अंदर आ जाना है एंड इसका सेचुरेशन पूरा जीरो कर लेना है। अब आपको ये पर्पल वाला कलर पे आ जाना है एंड इसका भी सेचुरेशन कुछ इस तरीके से जीरो कर लेना है, ठीक है। अब आपको यहाँ से इसकी ह्यू को भी लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है एंड यहाँ से आपको मिलेगी ब्लू कलर, इसका भी सेचुरेशन आपको कुछ इस तरीके से जीरो करके इसकी ह्यू को भी जीरो कर लेना है, ठीक है। साथ ही साथ ग्रीन कलर है, आपको यहाँ पे ये वाला कलर दिखेगा, इसका भी सेचुरेशन जीरो एंड यहाँ पे इसकी ह्यू को भी पूरा माइनस कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ से आपको ये ग्रीन वाला कलर मिलेगा, इसकी ह्यू को पूरा लेफ्ट साइड की तरफ कर दीजिए एंड आपकी फ़ोटो में कुछ इस तरीके का टोन आ जाएगा। अब सेचुरेशन को थोड़ा सा कम करना है आपको, येलो वाला कलर सेलेक्ट कीजिए एंड इसका भी सेचुरेशन कुछ इस तरीके से, सॉरी ह्यू को पूरा माइनस हंड्रेड कर लेना है, ठीक है। एंड इसका सेचुरेशन पूरा जीरो कर लेना है। अब आपको इसका भी सेचुरेशन पूरा जीरो कर लेना है, ठीक है, आप देख पा रहे हो। एंड लुमिनेंस को भी थोड़ा सा कम कर लेना है आपको, लगभग यहाँ पे इतना। एंड अब आपको ये वाला कलर सेलेक्ट करना है, या आप देख पा रहे हो ऑरेंज कलर है, तो ऑरेंज कलर का सेचुरेशन आपको लगभग इतना माइनस कर लेना है, ठीक है, आप देख पा रहे हो। एंड यहाँ पे हम इसकी ना लुमिनेंस को बढ़ा लेंगे, ठीक है, लुमिनेंस को लगभग हम इतना रख लेते हैं। एंड अब आपको रेड वाला कलर सेलेक्ट करना है एंड इसका सेचुरेशन ऐसे आपको बढ़ा लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि ये फोटो देखने में कितनी ज़्यादा मस्त लग रही है। अब आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक कर लेना है, ओके।
एंड आप देख पा रहे हो फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का डार्क सा टोन जो है क्रिएट हो गया। लेकिन अब गई अभी गाइज इस फोटो के अंदर ना हमें थोड़ा सा ब्लूएश सा टोन ऐड करना है, या फिर जो भी आपको अच्छा लगे टोन आप ऐड कर सकते हो। अभी यहाँ से हम जाएंगे इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर, यहाँ से हम टेक्सचर को प्लस सिक्स कर लेंगे एंड क्लैरिटी को माइनस टू कर लेंगे। डी एच की वैल्यू थोड़ी सी इंक्रीज कर लेंगे, डी एच को अराउंड टेन के आसपास कर लेंगे। विग्नेट को थोड़ा सा माइनस रखेंगे, विग्नेट को लगभग minus twenty five and mid point को भी माइनस कर लेना है, मिड पॉइंट को ट्वेंटी के आसपास एंड फेदर की वैल्यू बढ़ाकर सेवेंटी फोर कर लेंगे, ठीक है। एंड इतना हो जाने के बाद अब आपको कलर वाले टूल के अंदर चलना है। यहाँ से गाइज अब आपको ग्रेडियंट वाले टूल के अंदर चलना है। यहाँ से आपको जो भी कलर आपको अच्छा लगे आप रख सकते हो, आप यहाँ से कलर सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। लाइक हमें ना थोड़ा सा ऐसा ब्लूएश सा, बिल्कुल ब्लूएश सा टोन चाहिए, तो लगभग हम इतना रख लेंगे एंड इसको भी थोड़ा सा ब्लू साइड रख लेंगे, ठीक है। ये वाला ये आप देख पा रहे हो mid point and highlights, mid tones and highlights आपको मिल जाएंगे एंड शैडोज, ये तीनों आपको एडजस्ट करके ब्लू सा टोन क्रिएट करना है, ठीक है। यहाँ से हम इन्हीं तीनों का यूज करके ब्लू सा टोन क्रिएट करें, आपको भी कुछ इस तरीके से ही करना है, ठीक है। मैं इसको लगभग इतना रख ले रहा हूँ एंड इसको भी ब्लू साइड रख ले रहा हूँ, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कितना मस्त सा टोन आ गया। अभी आपको यहाँ पे एक ग्लोबल मिल जाएगा, तो ग्लोबल में भी सेम आपको ये इसी को ऐड करना है, ठीक है। ग्लोबल में भी हम इसको ऐड कर दिए एंड ग्लोबल में ना लुमिनेंस को थोड़ा सा बढ़ा देना है आपको, ठीक है, इतना। एंड बाकी आपको ये सब पे आ जाना है शैडोज में एंड यहाँ पे हमें लुमिनेंस को थोड़ा सा कम करना है, ठीक है, लगभग इतना। एंड यहाँ पे मिलेगी आपको ब्लेंडिंग, तो ब्लेंडिंग को आपको कुछ ऐसे बढ़ा लेना है एंड बैलेंस को थोड़ा सा लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है। बाकी आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक कर लेना है, ओके। अब गाइस आपको आ जाना है होगा डिटेल वाले टूल के अंदर। यहाँ से हम शार्पनिंग की वैल्यू थर्टी सिक्स कर लेंगे, नॉइज़ रिडक्शन बढ़ाकर थर्टी एट कर लेंगे, साथ ही साथ कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू आपको ट्वेंटी टू कर लेना है एंड कलर नॉइज़ रिडक्शन भी हम बढ़ा लेंगे, ठीक है। कलर नॉइज़ रिडक्शन लगभग आपको फिफ्टी टू के आसपास कर लेना है। यहाँ से हम डिटेल्स की वैल्यू सिक्सटी थ्री कर लेंगे एंड यहाँ से हम डिटेल्स को और बढ़ा लेते हैं फिफ्टी के आसपास एंड शार्पनिंग को भी थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं लगभग फिफ्टी फोर के आसपास। एंड इतना हो जाने के बाद गाइज अब आपको इस ऑप्टिक्स वाले बटन पर क्लिक करना है एंड इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है। अब आप फाइनल फोटो जो है देख पाओगे, ये देखो एक बार बिफोर आफ्टर हम आपको दिखा दे रहे हैं, ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। तो देख पा रहे हो फोटो के अंदर कितना मस्त सा ब्लूएश सा टोन आ गया एंड फोटो भी देखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है। तो इस तरीके का टोन आप भी क्रिएट कर सकते हो बहुत ही आसानी से। एंड जस्ट गाइज अब आपको इस फोटो को शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर लेना है। ये फोटो आपकी गैलरी में ईजिली सेव हो जाएगी। तो आप देख पा रहे हो कि हमारी एडिटिंग यहाँ पे कंप्लीट हो गई। I hope guys आज की ये वीडियो हमारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह का वीडियो आपको हमारे चैनल पर डेली देखने को मिलता रहता है। So I will see in the next video guys, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.